पत्र जिलापाईशद CEO को सौपने के बाद जैपुर जिलापाईशद की राचनिती में घमासान मचा हुआ है जिलापाईशद सदस्यों की जैपुर से करीब साथ किलोमेटर दूर बाड़ा बंदी शुरू हो गई है जिसमें भाचपा के साथ कॉंगर्स के जिलापाईशद सदस्यों से भी शामिल है जिलाप्रमुख मूलचन मीठा को हटाने को लेकर अब सोशल मीजीया पर जन्ग शुरू हो गई है जैपुर जिलापाईशद में मचा घमासान सोशल मीडिया पर जिला प्रमुख के खिलाफ जंग जिला परिशस अदस्यों की बाड़े बंदी शुरू जैपुर जिला परिशद में चार साल से विवादों में रहने वाले जिला प्रमुख मोल्चन मीडा के कुरसी फिर एक बार खत्रे में है कुरसी बचाने के लिए मीड़ा भाजपा का दावन थामने की तैयारी में है तो कॉंग्रेस और भाजपा के पारशद बाड़ा बंदी कर अविश्वास प्रस्ताव पारित करवाने में लगे हुए है 23 जन्वरी को जैपुर जिला परिशद की बैठक में पता चलेगा कि मूल चन मीड़ा जिला प्रमुक की अपने कुरसी बचा पाते हैं या नहीं जिस तरह से 5 साल जिला प्रमुक जी ने काम किया सभी पारशदों में दोनों पार्टियों में नाराजगी है उससे नाराज होकर सभी पारशदों ने निर्न लिया है कि इस जिला परिशद को एक नया जिला प्रमुक दिया जाए और जैपुर जिले में विकास पुने हो सके जैपुर जिला प्रमुक मोलचन मीडा के खिलाफ जिला परिशद को सदस्यों ने सोशल मीडिया पर भी जंग छेड़ती है जिला परिशद प्रमुक ने कॉंग्रेस के जिला परिशद अदस्यों ने एहवान किया है कि अपनी पार्टी से उपर उठकर अंतरात्मा की आवाज सुने जिला परिशदय में जिला पड़ पर जैपुर जिला परिशद में 4 साल से विवादों में रहने वाले जिलाप्रमخ मोल चन मीडा की कुर्सी फिर एक बार खत्रे में आ गई है अपनी कुर्सी बचाने के लिए मोल चन मीडा भाच्पा का दामन थामने की तैяжारी कर रहे है अब देखना होगा कि तेरा तारिक को होता क्या है दीपक गोयल, Z-Media, जैपुर